गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज के The Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे तीन एडिटोरियल। फर्स्ट एडिटोरियल है हमारा रशिया यूक्रेन वॉर एंड उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज है। सेकंड हम डिस्कस करेंगे Electoral Bond और जो हमारी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है। और थर्ड हम डिस्कस करेंगे कि फ्रांस में जो Abortion है वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट डिक्लेयर कर दिए गए हैं। तो इस एडिटोरियल में हम डिस्कस करेंगे कि जो फ्रांस की जो वुमेन है उन्होंने क्या स्ट्रगल करा है यहाँ तक पहुँचने के लिए और इंडिया के लिए क्या और इंडिया के लिए क्या डायरेक्शन हो सकती है फर्दर। सो आज का Editorial discussion स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप इन फोटो में देख सकते हैं कि रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा है और यहाँ पे रशियन आर्मी के कुछ लोग खड़े हैं। लेकिन जब आप इस फोटो को थोड़ा अच्छे से देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि ये रशियन आर्मी के दो लोग हैं, लेकिन ये कौन है? ये इंडियन है। तो इंडियन वहाँ पे क्या कर रहे हैं? तो आपको पता होगा न्यूज़ में अभी आ रहा है कि वहाँ पे रशिया में इंडिया से क्या हो रहा है कि इंडिया से हमारे यूथ को रिक्रूट करके झूठे झांसे में फंसा के कि रशिया में जाएंगे, वहाँ पे आपको अच्छी सी नौकरी दिलाएंगे, सिटीजनशिप दिलाएंगे, यहाँ से हमारे यूथ को झांसे में ले जाके वहाँ पे फ्रंट लाइन पे बॉर्डर पे लड़ा रहे हैं। रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर हो रही है उसमें लड़ा रहे हैं। और अब तक ये सारी चीज़ बिल्कुल सही चल रही थी, किसी को कोई खबर नहीं थी कि चल क्या रहा है। लेकिन जैसे आप ये सेकंड फोटो में देखेंगे, ये जो हैदराबाद का लड़का है इसकी वहाँ पे डेथ हो गई। तो इस डेथ के बाद ये सारा जो इशू है ये लाइमलाइट में आया और लाइमलाइट में आने के बाद क्वेश्चन उठे अथॉरिटी के ऊपर कि भाई अथॉरिटी जो थी वो अभी तक क्या सो रही थी। अब हम देखते हैं कि न्यूज़ में आ रहा है सीबीआई छापे मार रहे हैं, जो रिक्रूटमेंट एजेंसी है उनके पास जाके डेटा कलेक्ट कर रही है कि कितने यहाँ से लोग गए हैं, कैसे कैसे गए हैं, कहाँ कहाँ से गए हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं। तो क्वेश्चन उठता है कि भाई वहाँ पे अगर जॉब दिलवा रहे थे ठीक है, तो हमारी अथॉरिटी क्या सो रही थी अभी अभी तक क्या? क्योंकि वहाँ पे जाने के लिए पहले वीज़ा चाहिए, पासपोर्ट होना चाहिए, सारी चीज़ होती है, प्रॉपर तरीके से यहाँ से जा रहे हैं लोग। तो अथॉरिटी को खबर कैसे नहीं हुई अभी तक कि वहीं वहाँ पे जाके हमारे जो यूथ हैं वो लड़ रहे हैं यूक्रेन के अगेंस्ट में। सो, यही सारी चीज़ इस एडिटोरियल में डिस्कस करी गई है कि सीबीआई कैसे रिक्रूटमेंट एजेंसी के पास छाप, छापेमारी कर रही है और पता लगा रही है कि टोटल कितने इंडियंस हैं जो रशिया में जाके लड़ाई कर रहे हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इस एडिटोरियल में है। और इस एडिटोरियल में बेसिक मोटिव जो है वो ये कि यहाँ तक ये जो हैदराबाद का लड़का है इसकी डेथ हो गई, ठीक है, यहाँ तक भी हमारी जो एजेंसी थी, यहाँ तक भी हमारी जो मिनिस्ट्री थी, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर, वो जागी नहीं थी। जागी कब? जब एक एमपी ने वहाँ के मिनिस्ट्री में लेटर लिखा कि भाई ये जो हो रहा है इसको बंद करो, ये क्या हो रहा है, जितने भी हमारे यूथ हैं उनको वापस बुलाओ। तो यहीं पे एडिटोरियल के एंड में यही सारी चीज़ एडिटोरियल में डिस्कस करी गई है कि भाई हमारे यूथ जा रहे हैं तो क्यों जा रहे हैं, कि अथॉरिटी क्यों सो रही थी, अथॉरिटी का क्या जवाब है। एंड में जाके यहाँ हमारे राइटर ने एक सवाल पूछा है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, जो मिनिस्ट्री से पूछा है, जो गवर्नमेंट से पूछा है कि ठीक है, यहाँ से हमारे यूथ चले गए, यूथ की भी संख्या कभी पैंतीस बता रहे हैं, कभी बीस बता रहे हैं, कभी सौ बता रहे हैं। बोला कि अगर यूथ चले गए यहाँ से तो उनको वापस ही लाने में इतनी इतनी डिले क्यों हो रही है कि जब इंडिया और रशिया के रिलेशनशिप इतने अच्छे हैं तो हम फोर्सफुली अपने यूथ को वापस घर पे क्यों नहीं लेके आ पा रहे। और जो सेकंड क्वेश्चन पूछा है वो ये कि ग्रीन सिग्नल कैसे दे दिया आपने यूथ को यहाँ पे यहाँ से ले जाने के लिए, कि इतनी मैसिव रिक्रूटमेंट हो रही है इवन इसराइल के लिए, तो कैसे हो रही है ये सारी रिक्रूटमेंट, कैसे जो हमारी एजेंसी है वो चुप बैठी है अभी तक, कैसे होने दे रही है ये सारी चीज़ें। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे पूछे हैं कि पहले उन्हें वापस ही लेना लेके आना है, इसमें डिले क्यों हो रही है, और ये जो रिक्रूटमेंट हो रहा है ये क्यों हो रहा है। सो, यही सारी चीज़ें एडिटोरियल में घुमा फिरा के पूछी हैं। और लास्ट में बोला है कि जो हमारी प्रायोरिटी होनी चाहिए वो क्या, कि जो हमारे यूथ बाहर गए हुए हैं उनको सेफली हम घर में लेके आएँ, और सेकंड चीज़ कि उनकी इकोनॉमिक सिचुएशन को ठीक करें। बेसिकली आपको पता है हमारी जो कंट्री है वो मोस्ट पॉपुलस जो कंट्री है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन हमारे यहाँ पे है, तो पॉपुलेशन जब ज़्यादा होगी तो एम्प्लॉयमेंट की दिक्कत तो आएगी ही आएगी, ठीक है। ये एम्प्लॉयमेंट की दिक्कत हमारे यहाँ पे है, इसीलिए तो हमारे यहाँ के जो यूथ हैं वो बाहर जाके पैसे कमा रहे हैं। तो बेसिकली हमें अपना इंटीरियर स्ट्रक्चर जो है उसको ठीक करने की ज़रूरत है, प्लस उसके साथ क्या है कि हमारे जो यूथ हैं उनको अवेयर करने की ज़रूरत है। ये जो एडवर्टीजमेंट वगैरह हो रहे हैं ऑनलाइन, इसको कर्व करने की ज़रूरत है। तो इन सारी सारी चीज़ों पे हमारे एडिटोरियल का फोकस था। आई होप आपको आज का एडिटोरियल समझ आया होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ। सो, आज का हमारा जो सेकंड टॉपिक है, आप इसे वुमेन एम्पावरमेंट वाले टॉपिक से रिलेट कर सकते हैं। सो, 4 मार्च को फ्रांस वर्ल्ड की पहली कंट्री बन गया था जिसने वुमेन्स के अबॉर्शन राइट को as a constitutional right accept करा था। और इसी के इर्द गिर्द जो है हमारा ये जो एडिटोरियल है ये घूम रहा है। इस एडिटोरियल में डिस्कस करा है कि जो फ्रांस में बेसिकली ये एडिटोरियल फ्रांस पे फोकस कर रहा है, इंडिया के लिए इसमें कुछ पहलू हैं लेकिन इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो हम अलग से डिस्कस कर लेंगे कि फ्रांस का अगर ये पहलू है तो इंडिया का क्या पहलू है। तो ये जो एडिटोरियल है बेसिकली फ्रांस में जो स्ट्रगल चला था वुमेन्स का, क्योंकि ये जो एबॉर्शन जो कॉन्स्टिट्यूशन राइट है अब डिक्लेयर हुआ है, लेकिन किसी टाइम में फ्रांस में ऐसा था कि एबॉर्शन करना भी इलीगल था, एबॉर्शन करने पे भी जेल हो जाती थी। तो आप देख सकते हैं कि वुमेन्स जो हैं, क्योंकि वुमेन एम्पावरमेंट से मैंने बोला आप इसको रिलेट कर सकते हैं, तो आपने देखा कि जो वुमेन्स हैं उनके पास अपना बॉडीली राइट ही नहीं था कि वो अपनी बॉडी को लेके डिसीजन ही नहीं कर सकती थी। तो इसी के इर्द गिर्द जो है हमारा एडिटोरियल घूम रहा है कि कैसे फ्रांस में उस टाइम से जहाँ पे अबॉर्शन इलीगल था आज के टाइम तक पहुँचा है जहाँ पे इसको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट डिक्लेयर कर दिया है। तो आगे बढ़ने से पहले अपना थोड़ा इंडिया का देख लेते हैं क्योंकि हमें यूपीएससी को क्लियर करना है। तो ये आप एसे में इसका यूज़ कर सकते हैं, इसके अंदर जो पॉइंट्स दे रखे हैं इसमें एसे में यूज़ कर सकते हैं अपने यूपीएससी के। सो, फ्रांस में तो अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, तो वर्ल्ड के लिए बेसिकली एक मैसेज है कि आपको भी, क्योंकि फ्रांस ने पहल करी है तो ये वर्ल्ड के लिए एक मैसेज है कि अब इंडिया को भी वुमेन्स के इस राइट को, Abortion राइट को, जो इंडिया में क्या है, ये लीगल राइट है, इसको अब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट डिक्लेयर कर देना चाहिए। ये एक बेसिकली एक इशारा है, इसीलिए एडिटोरियल हम डिस्कस कर रहे हैं। सो, इंडिया में क्या है कि जो Abortion है वो एक लीगल राइट है, ये आता है अंडर अपना एमटीपी एक्ट 1971। इसका फुल फॉर्म है medical termination of pregnancy act 1971। So इस एक्ट की भी अपनी एक कहानी है। इस एक्ट के अंदर क्या है कि आप दो तरह से जो आपका फीटस है, जो अपना भ्रूण जिसे कहते हैं हम, प्रेगनेंसी जब होती है तो भ्रूण उत्पन्न होता है, तो उसको जो अबॉर्ट करना होता है, उसका जब Abortion करना होता है, दो स्टेज में इसे कर सकते हैं। या तो अप टू ट्वेंटी वीक्स तक, कि जो बीस हफ्ते हैं उसके अंदर अंदर आप किसी भी एक मेडिकल डॉक्टर से ओपिनियन लेके आप टर्मिनेट कर सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा हो जाता है बीस से लेके चौबीस वीक तक, इसके अंदर आपको दो डॉक्टर्स की सलाह लेनी होती है और इसमें सात कंडीशन दे रखी है जिसके अंदर आप टर्मिनेशन करा सकते हैं। सो, जैसे कोई रेप विक्टिम है, वो बीस से चौबीस हफ्ते के बीच में अगर टर्मिनेट करवाना चाहती है Abortion को, तो वो करवा सकती हैं। दो मेडिकल प्रैक्टिशनर से ओपिनियन लेकर, या फिर अगर माइनर प्रेग्नेंट हो जाती है उसको करवाना है तो वो करवा सकती है। तो ऐसे करके सात कंडीशन है कि वुमेन डिसेबिलिटी, डिजास्टर की कंडीशन में, या फिर जो फीटस है, जो बच्चा है वो आ, माल फॉर्मेशन हो जाता है उसका, तो उस कंडीशन में वो अबॉर्ट करवा सकती हैं। तो ये हमारा इंडिया का फीचर है, लीगल राइट है ये एमटीपी एक्ट 1971 के अंदर। तो अब देखते हैं कि फ्रांस में ये जो स्ट्रगल चला था, ये फ्रांस का स्ट्रगल कैसे चला था, वहाँ पे क्या-क्या हुआ था, ताकि हम इस पॉइंट्स को अपने एसे राइटिंग में यूज़ कर सकें। सो, फ्रांस का जो स्ट्रगल था वो स्टार्ट हुआ था वहाँ की साइमन डी बोवा के द्वारा। इसको बोवा प्रोनाउंस करते हैं। उनकी एक बुक है सेकंड सेक्स। तो इस, इस एडिटोरियल में इसका रेफरेंस लिया गया, बताया गया कि उस बुक के अंदर कैसे डिस्कस करा गया कि वुमेन्स का कैसा स्ट्रगल था। तो उसकी एक लाइन है, one is not born but rather become women. So बिल्कुल सही लाइन है कि हम जब पैदा होते हैं तो हम क्या पैदा होते हैं, हम मेल या फीमेल पैदा होते हैं ना, हम वुमेन और मैन तो नहीं रहते। ये जेंडर जो है ये आफ्टर बर्थ हमें अटैच किया जाता है और ये सोसाइटल है, ये एक फिजिकल नहीं है। तो उसी में डिस्कस, उसी का ये डिस्कस किया गया। इसी कोट को आप अपने एसे राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं और यूपीएससी डायरेक्टली इस कोट को देके आपसे एसे के लिए भी पूछ सकता है। सो, इसी के अंदर डिस्कस किया गया है कि जो वुमेन है, इसी बुक के अंदर साइमन सेकंड सेक्स के अंदर डिस्कस किया गया है कि जो वुमेन है उसको हम कैसे देखते हैं, एज अ मदर देखते हैं, एज अ केयर टेकर देखते हैं, लग, लेकिन जो वुमेन्स की खुद की ऑटोनॉमी होती है उस पर तो किसी का ध्यान ही नहीं जाता ना कि वुमेन जो है उसका भी करियर है, उसको भी कुछ परस्यू करना है, उसके भी कुछ राइट्स हैं, उन सब चीज़ों पे हमारा ध्यान नहीं जाता। हम तो बस उसे मदर और केयर टेकर या हमारे काम करने वाली समझते हैं, ठीक है। तो वुमेन्स का जो राइट टू चॉइस, वुमेन्स का जो राइट टू फ्रीडम है, उसको फेवर करा गया है, उसको चैंपियन करा गया, उसको सपोर्ट करा गया इस बुक के अंदर। बिकॉज ये जो साइमन डी बोवा थी, ये कौन थी? एक फेमिनिस्ट थी, जो वुमेन्स के इक्वल। फेमिनिस्ट कौन होता है? देखो, फेमिनिज्म जो फिलोसफी है ये फोकस करती है किस पे कि वुमेन्स को भी इक्वल राइट होना चाहिए। ये ऐसे नहीं बोलती कि फेमिनिस्ट जो है उनको मीन्स फीमेल जो है उनको ज़्यादा राइट होना चाहिए, उनको बोलती है इक्वल राइट होना चाहिए जितना मैन को है। ये फेमिनिस्ट फिलोसफी है, इसका भी एसेंस आपको पता होना चाहिए। तो जो हमारी बुक है सेकंड सेक्स, इसके अंदर डिस्कस किया है कि वुमेन्स के बाद खुद के बायोलॉजिकल राइट्स नहीं है। अगर उसको कॉन्ट्रासेप्टिव का राइट है, ये फ्रांस की बात हो रही है कि अगर उसको कॉन्ट्रासेप्टिव का राइट है तो उसको लीगल Abortion का राइट भी होना चाहिए। उसको जो Abortion करवाए वो सेफ एनवायरनमेंट में करवाए, जो Abortion करवाए वो लीगल होना चाहिए, फ्री होना चाहिए, इन सब का राइट होना चाहिए। लेकिन उस टाइम में, क्योंकि जिस टाइम की बात कर रहे हैं हम 1949 में, फ्रांस में ऐसा कोई राइट ही नहीं था। उस टाइम में क्या होता था कि चोरी छुपे, जैसे हमारे यहाँ पे इंडिया में क्या है कि हम क्या करते हैं कि मेल और फीमेल का जेंडर पता करना, फीटस का जेंडर पता करना इलीगल है ना वहाँ पे, यहाँ पे इंडिया में अभी इस टाइम की बात कर रहा हूँ। वैसे ही फ्रांस में उस टाइम में Abortion करवाना इलीगल था। लेकिन क्या इंडिया में अभी क्या बच्चों का जेंडर नहीं पता करते लोग? बिल्कुल पता करते हैं, चोरी छुपे होता है सारा, होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है, चोरी छुपे होता है, इलीगल तरीके से हम पता करते हैं। तो वैसे उस टाइम में फ्रांस में भी Abortion होते थे, लेकिन इलीगल तरह से होते थे कि चोरी छुपे हम करवाते थे। जैसे हम अभी ये जेंडर का पता लगाते हैं, वैसे उस टाइम में वो Abortion का पता लग, वैसे उस टाइम में वो Abortion करवाते थे। और उसके लिए सजा भी थी, पाँच साल अगर पकड़े गए तो पाँच साल की सजा थी उस टाइम में। तो ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल में डिस्कस करी गई है कि ये क्या है, एक पैट्रियार्की का कुरूप है। पैट्रियार्की तो दर्शा रहा है कि वुमेन्स को राइट नहीं है और मेल को पूरे राइट है। अब जब वुमेन्स है उनको अपना बॉडी का राइट तो होना चाहिए ना, लेकिन था ही नहीं उस टाइम पे। वही इस आर्टिकल में बताया कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट अभी मिला है, इसको देख के ये मत समझना कि वहाँ पे कभी स्ट्रगल ही नहीं हुआ। ये स्ट्रगल को दर्शा रहा है ये एडिटोरियल, और ये स्ट्रगल इंडिया में भी हुआ है, ऐसा नहीं है इंडिया में भी, इंडिया में नहीं हुआ। हमने देखा था कि सती प्रथा थी, पर्दा प्रथा थी, तो ये धीरे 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 करके स्ट्रगल हुए, वुमेन्स ऑर्गेनाइजेशन आए। तो जैसे इंडिया में आज ये जो टर्मिनेशन है ये लीगल राइट है, वैसे वहाँ पे कभी स्ट्रगल हुए थे और वो जो Abortion था इलीगल था। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है वहाँ पे, यहाँ पे नहीं। तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताए हैं कि जब Abortion होता है तो क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो जाते हैं, एक्स्ट्रा ब्लीडिंग हो जाती है, नई नई बीमारियाँ आ जाती है और इटसेल्फ डेथ भी हो जाती है। यही तो कॉन्सिक्वेंस है इलीगल अबॉर्शंस के। और इसी चीज़ को सपोर्ट करा है Nobel prize winner Annie Ernaux ने अपनी एक बुक लेवनेमेंट में। और सेकंड सेक्स जब पब्लिश हुई थी तो डेफिनेटली वहाँ पे जो ये जो लीगल राइट है, क्योंकि ये Abortion इलीगल से लीगल करना भी अपने आप में एक स्ट्रगल था, तो इस सेकंड सेक्स जिस बुक का रेफरेंस लिया गया है उस इस जिस बुक का रेफरेंस लिया गया है इस एडिटोरियल में, और सारा एडिटोरियल इस बुक के ही आस इर्द गिर्द घूम रहा है, इसकी कहानियों के इर्द गिर्द घूम रहा है। तो इसके अंदर रेफरेंस इसने इसमें बताया कि जो सेकंड सेक्स था इसकी पब्लिशन के बाद जो Abortion था वो लीगलाइज्ड हुआ, इसका रास्ता खुला वहाँ पे।
वो चीज़ यहाँ पे डिस्कस कर गई है। और उसके बाद बताया है कि और उसके बाद बताया कि 1971 में वहाँ पे एक मैनिफेस्टो आया था 343। तो वहाँ पे क्या होता, जो बहुत बड़ी बड़ी वुमेन थी, मीन्स जो बहुत प्रोमिनेंट वुमेन थी, बहुत फेमस वुमेन थी 343, उन्होंने साइन करा था और ओपनली क्लेम करा था कि भाई हमने भी Abortion करवाया। उस टाइम में इलीगल था, इलीगल चीज़ को उन्होंने क्लेम करा कि हमने भी करवाया Abortion. तो तब खुलासा हुआ इन सारी चीज़ों का कि जो Abortion है वो इलीगल रूप से चल रहा है, ठीक है। जो जब इलीगल चल रहा है तो क्यों ना इसको लीगल करें। तो इन सारी चीज़ों पे यहाँ पे डिस्कस कराया गया है और फाइनली बताया कि जो Abortion था उसको डीक्रिमिनलाइज्ड करा। तो ये सारा इस एडिटोरियल में डिस्कस किया गया है कि फ्रांस में कैसे स्ट्रगल हुआ था, कैसे इलीगल से लीगल हुआ और लीगल से कॉन्स्टिट्यूशनल हुआ। और ये जो सेकंड सेक्स है, आपको मैं बता दूं, ये जो बुक है द सेकंड सेक्स, इसको हिंदी में भी ट्रांसलेट करा था हमारी एक राइटर थी प्रभा खैतान ने, जिसका नाम था स्त्री उपेक्षिता। तो आप इस बुक का भी यूज़ कर सकते हैं अपने ऐसे राइटिंग में कि आप भी बता सकते हैं कि ऐसे करके ये जो फ्रांस से मोटिवेट होके हमारे इंडियन राइटर्स जो थे उन्होंने भी यहाँ पे स्ट्रगल चालू करा। और ऐसे ही आपने जब फ्रीडम स्ट्रगल पढ़ा होगा इंडिया का तो आपने देखा होगा कि ये रेनेसा वगैरह इन सारी चीज़ों से ही तो मोटिवेट होके हमारे यहाँ पे भी स्ट्रगल आए थे फ्रीडम के लिए। तो वैसे ही अब ये फ्रांस में कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हुआ है तो डेफिनेटली इंडिया में भी अब इसके लिए आवाज़ उठने लगेगी और इंडिया में भी आने वाले टाइम में इसको भी हम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के रूप में देखेंगे। तो लास्ट में जाते जाते सो ये जो एडिटोरियल लिखा है ये लिखा है इंडि-, फ्रांस के इंडियन एम्बेसडर ने। तो उन्होंने बोला है कि जो फ्रांस है वो चैंपियन कर रहा है फेमिनिस्ट फॉरेन पॉलिसी में और जेंडर इक्वालिटी में, वुमेन्स राइट के लिए, ये सारी चीज़ें इसमें लिखी है, ऐसा कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं दिया है। और एडिटोरियल के एंड में बताया है कि इंडिया भी एफर्ट कर रहा है किसके लिए, जेंडर इक्वालिटी के लिए। हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो हमारा 5 है जेंडर इक्वालिटी का हमने साइन करा है, और इसी एफर्ट में ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये जो आंदोलन है और जो मातृ सुरक्षा योजना, ये सारी जो योजना है ये किसके लिए, वुमेन को एम्पावर करने के लिए और अपने एसडीजी हमारा जो गोल 5 है उसको पूरा करने के लिए। और वैसे ही हमने 2019 में पार्टनरशिप करी है जेंडर इक्वालिटी के लिए और हमने मेंबरशिप भी गेन करी है यूएन की, किसके लिए, स्टेटस ऑफ वुमेन के लिए। और लास्ट टाइम जब मैंने वुमेन एम्पावरमेंट वाला टॉपिक डिस्कस करा था तो हमने देखा था कि वुमेन का जो पार्टिसिपेशन है जो जस्टिस सिस्टम में वो कितना कम है। इवन हमने देखा था पार्लियामेंट में जो वुमेन्स का पार्टिसिपेशन वो भी अराउंड 16% था। तो यही सारी चीज़ आ जाती है कि जब जो मेन ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया के, जो मेन ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे जब वुमेन का रोल कम होगा तो वुमेन के फेवर में लॉज कहाँ से आएंगे। यही सारी चीज़ इस एडिटोरियल में दिखाई है कि डेफिनेटली अगर पार्लियामेंट में वुमेन का रेशियो फिफ्टी रहे, परसेंट रहेगा, क्योंकि पॉपुलेशन में हमारा जो रेशियो है वो 50-50 है, अराउंड मीन्स करीबन करीबन 50-50 है। तो जब पॉपुलेशन में 50-50 है तो ऑर्गेनाइजेशंस में क्यों 50-50 नहीं है? क्या वुमेन क्या इन्फीरियर है? बिल्कुल नहीं है इन्फीरियर। तो जब 16% वुमेन का पार्टिसिपेशन पार्लियामेंट में रहेगा तो जहाँ से जो लॉज लिखने के लिए उनके फेवर में निकलेंगे, डेफिनेटली नहीं निकलेंगे। और यही तो हमने फ्रांस में देखा कि वहाँ पे Abortion जैसी छोटी चीज़ भी इलीगल थी अगर वहाँ पे पार्लियामेंट में 50-50% रेशो रहा होता वुमेन्स का, तो क्या वो जो लॉ था कभी आता? वो कभी नहीं आता। हमेशा जो वहाँ पे Abortion था लीगल रहता। वैसे ही इसीलिए मैंने उस टाइम पे जोर दिया था कि तो जब इक्वालिटी जो ऑर्गेनाइजेशन में दिखेगी तो जो हमारे इंस्टीट्यूशंस है वो इफेक्टिवली वर्क करेंगे, वहाँ पे जो लॉज आएंगे वो इक्वल लॉज आएंगे जो दोनों जेंडर को इक्वली प्रमोट करेंगे। तो यही सारा सारी चीज़ जो एडिटोरियल में डिस्कस करी गई थी वो हमने देखी। जब आप किसी को शुगर कोटेड जहर दोगे ना, तो जब उसे खाएगा स्टार्टिंग में तो मीठा मीठा लगेगा, लेकिन बाद में उसे खा के वो मर जाएगा। वैसे ही था ये Electoral Bond हमारी Democracy के लिए। अब आप बोलोगे कि सर सुबह सुबह क्या आप जहर की बातें कर रहे हो और मरने की बातें कर रहे हो? मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ। ये Electoral Bond आज के एडिटोरियल में सब साफ हो जाएगा। आज के इलेक्टोरियल स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड बना लेते हैं कि जो Electoral Bond था वो कब आया था, क्या चीज़ थी उसमें। तो जो Electoral Bond था वो हमारा 2017 में आया था, एज अ फाइनेंशियल बिल ये पास हुआ था। Financial bill means money bill. आप सभी को पता है मनी बिल जो होता है उसमें लोकसभा के पास पावर रहती है और राज्यसभा होता है वहाँ पे ऐसा जितनी कोई हाई पावर नहीं होती, राज्यसभा जस्ट उससे पास करता है, वो नहीं भी करे तो वो ऑटोमेटिकली पास हो जाता है। तो ऐसे करके हमारा Electoral Bond आया था। और Electoral Bond ने क्या करा था, Electoral Bond ने क्या करा था कि जो कॉर्पोरेट फंडिंग थी, बेसिकली जो सबसे खतरनाक इसका जो इशू, जो खतरनाक इसका जो पहलू है वो है कॉर्पोरेट फंडिंग। इसने क्या, पहले क्या होता था कि 20,000 तक की जो फंडिंग होती थी वो देते थे हम पॉलिटिकल पार्टीज को, और 20,000 से ऊपर होती थी तो पॉलिटिकल पार्टी को डिस्क्लोज करना पड़ता था। लेकिन जब से Electoral Bond आया, Electoral Bond सिर्फ एसबीआई इशू कर सकता है और इसको रिडीम करवाने के लिए भी सिर्फ एसबीआई में ही रिडीम होगा, उसकी डेजिग्नेटेड ब्रांच में। तो जब Electoral Bond आया तो क्या हुआ कि जो हमारे कॉर्पोरेट हाउसेस थे, जो बड़े-बड़े बिजनेस थे, वो अब 1000 रुपए से लेके 1 करोड़ रुपए तक की फंडिंग एक Electoral Bond से कर सकते थे। ठीक है, तो आप सोचो कि किसी हाउस को पा-, 10 करोड़ रुपए किसी पॉलिटिकल पार्टी को देने होंगे तो क्या करेगा, दस, एक एक करोड़ के 10 Electoral Bond खरीदेगा और वो दे देगा। तो देखा कितना आसान कर दिया कॉर्पोरेट फंडिंग को। तो अब आप बोलोगे सर कि फंडिंग ही तो दे रहा है, क्या फ़र्क पड़ता है? देखो फ़र्क कहाँ पे पड़ता है कि जब आप किसी को पैसे देते हो तो वो सामने वाला बंदा आपका गुलाम हो जाता है। और यही चीज़ होती है बड़े लेवल पे जब कॉर्पोरेट हाउसेज होते हैं, जब किसी को 10 करोड़ रुपए देंगे या 100 करोड़ रुपए देंगे, जितने भी देंगे, तो वो जो सामने वाला बंदा होगा वो उसका गुलाम हो जाएगा। तो जब अब वो डिसीजन लेगा पार्लियामेंट में, कोई भी बिल बनाएगा तो वो उसके फेवर में बनाएगा। और यही सारी चीज़ कॉर्पोरेट फंडिंग वाली ये Electoral Bond ने करी थी। जब आरटीआई में खुलासा हुआ था Electoral Bond का, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। जब आरटीआई में खुलासा हुआ था तो देखा था कि 9000 करोड़ जो कॉर्पोरेट फंडिंग हुई है कहाँ से, Electoral Bond से, और मैक्सिमम किसको मिली है, 5000 करोड़ तक किसको मिली थी, हमारी रूलिंग पार्टी को। अब जब रूलिंग पार्टी को कॉर्पोरेट फंडिंग मिल रही है तो वो किसका फेवर करेंगे, हमारा थोड़ा ना करेंगी, आपका थोड़ा ना करेंगी, हम थोड़ा ना इतने, इतना डोनेट करते हैं, इतने तो पैसे ही नहीं हमारे पास, तो किसका फेवर करेंगी, जो बड़े बड़े बिजनेस हैं उनका फेवर करेगी। और जो Democracy का एसेंस होता है कि जो वोट देता है उसका फेवर करना चाहिए, वो खत्म होके अब Electoral Bond वाला एसेंस आ जाएगा कि जिसने Electoral Bond दिया उसका फेवर करेगी। तो Democracy कहाँ रह गई थी? तो अब फाइनली एडिटोरियल स्टार्ट करते हैं। अब फाइनली क्या हुआ कि एक जजमेंट आई सुप्रीम कोर्ट की हमारी 15 फरवरी को, 5 जजेस का एक बेंच बैठा, उसने जजमेंट लिया कि जो Electoral Bond है वो क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है। और ये इससे अच्छा जजमेंट तो Democracy के लिए मैं बोलूँगा कोई नहीं हो सकता। सो, अब एडिटोरियल स्टार्ट करते हैं और एडिटोरियल में देखते हैं कि क्या क्या चीज़ डिस्कस करी है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, लेकिन इसको इफेक्टिव बनाने के लिए, इसको आत्मा देने के लिए अपनी जजमेंट को सुप्रीम कोर्ट ने बोला 21 दिन का टाइम दिया किसको, एसबीआई को, और बोला कि भैया तुम क्या करो, दो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन दो किसको, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को, और फिर अपनी वो वेबसाइट पे डालेगा ताकि हम जैसे जो लोग हैं, जो जागृत लोग हैं, जो वोट को सीरियसली लेते हैं, वो अब इस इंफॉर्मेशन को देखेंगे और फिर अपना डिसीजन जो हम लेंगे Voting का वो इसके बेस पे लेंगे। तो क्या क्या दो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला एसबीआई को कि तुम प्रोवाइड करो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। पहला सेट ऑफ इंफॉर्मेशन क्या चाहिए कि कब खरीदा था, डेट बताओ, किसने खरीदा था, नाम बताओ, और कितने का खरीदा था, डिनोमिनेशन बताओ। तो इससे क्या हो जाएगा साफ, इससे हमें पता लग जाएगा कि जो Electoral Bond है वो किसने खरीदा था, कौन सा कॉर्पोरेट हाउस था, कितने का खरीदा, कितने करोड़ का खरीदा था, ये सारी चीज़ हमें पता चल जाएगी, ठीक है। और उसके बाद दूसरा इंफॉर्मेशन बोला कि उसको जो रिडीम करवाया वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ने करवाया। जब ये दोनों चीज़ पता चल जाएगी तो हमें क्या पता चल जाएगा, हमें पता चल जाएगा नेक्सस की किसके गठबंधन किससे हो रखे हैं, जो हमारी नज़रों से हमें नज़रों से दिख नहीं रहे हैं कि किस, किसकी, किसके तार किससे मिले हुए हैं, किस बिजनेस के तार किस पॉलिटिकल पार्टी से मिले हुए हैं। इस दो सेट ऑफ इंफॉर्मेशन से हमें पता लग जाएगा। अब बहुत अच्छी चीज़ पूछी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने, क्योंकि क्या कर रहा है वो वोटर को अवेयर कर रहा है कि तुम जिसके लिए वोट कर रहे हो उसका पैसा कहाँ से आ रहा है वो तो देख लो एक बार। लेकिन जो हमारा एसबीआई है, ठीक है, एसबीआई का जो चीफ है, मैं कहूँगा क्योंकि एसबीआई के एम्प्लॉयज थोड़ा ना करेंगे, एसबीआई का जो चीफ है, तो एसबीआई है क्या है, एसबीआई तो गवर्नमेंट का बॉडी है ना, गवर्नमेंट का गुलाम है ना। तो अब एसबीआई थोड़ा ना एकदम से ये सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया और वो एकदम से सारी चीज़ बता देगा कि ये देखो कि ये ये पॉलिटिकल पार्टी थी और ये ये कॉर्पोरेट फंड थे और ये यहाँ पे गया था। तो इसमें क्या होगा, इसमें खुलासा हो जाएगा कि जो करंट रूलिंग पार्टी है, यही तो होगा ना कि करंट जो रूलिंग पार्टी है उसने कितने का पैसा किससे लिया था। अब करंट रूलिंग पार्टी है मीन्स वो उसका मालिक है एक तरह से, जो एसबीआई का जो मालिक कौन है, जो करंट रूलिंग पार्टी है वो है। अब वो कैसे अपने मालिक के अगेंस्ट खुलासा कर देगा? तो उसने भी क्या करा कि दो दिन पहले, इक्कीस दिन का टाइम दिया था, दो दिन पहले मीन्स उन्नीस दिन बाद बोला कि इसको डिकोड करना, कंपेयर करना बहुत ही बहुत बड़ा टास्क है, तो इतनी जल्दी हो नहीं पाएगा क्योंकि हमारे पास कोई सेंट्रल डाटा नहीं है और कुछ डिजिटली स्टोर है, कुछ फिजिकली स्टोर है और अलग-अलग साइलोज में इन सबको कंपाइल करना पड़ेगा और यहाँ से इंफॉर्मेशन लेनी पड़ेगी, वहाँ से लेनी पड़ेगी, इस रजिस्टर में होगी, उस रजिस्टर में होगी, मीन्स ऐसे टालम टोल करा बात को और एफिडेविट में बोला कि मुझे चार महीने का टाइम चाहिए क्योंकि ये सारी चीज़ करनी पड़ेगी, फिर रीमैच भी करना पड़ेगा, कहीं गलती ना हो जाए इन्फॉर्मेशन देने में। तो ऐसे करके स्वीट एकदम तरीके से बोला कि थोड़ा सा टाइम सर और दो। सुप्रीम कोर्ट से बोला कि चार महीने का टाइम लगेगा कम से कम, और चार महीने में क्या हो जाएगा कि जो इस बार वाले 2024 वाले जो लोकसभा के इलेक्शन होने हैं वो हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद देते रहो अगला पाँच साल, फिर उसके पास आ गया गवर्नमेंट के पास, ठीक है। और अब ये खुलासा होगा तो क्या होगा कि गवर्नमेंट के पास आ गया पाँच साल और उसके बाद हम सब भूल जाएंगे और फिर दोबारा पाँच साल बाद यही चीज़ चालू हो जाएगी। इसलिए उसने बोला कि चार महीने का टाइम और दो, कि चार महीने में तो सारा काम हो जाएगा, उसके बाद देखते रहो किसने किसको पैसा दिया, क्या फ़र्क पड़ता है। सो Editorial में क्या डिस्कस करा है कि ये जो है, जो एसबीआई ने चार महीने का टाइम डाला है, ये कुछ नहीं, एक एब्सर्डिटी है, एक मूर्खता है कि एसबीआई कैसे एक जिम्मेदार ऑर्गेनाइजेशन होके ऐसी चीज़ बोल सकता है कि, क्योंकि हमें सबको पता है कि आरटीआई में खुलासा हो गया था कि 2019 से अब तक सिर्फ कितने Electoral Bond इशू हुए हैं, बाईस हज़ार दो सौ सत्रह Electoral Bond इशू हुए हैं। और ये जो Electoral Bond इशू होता है, ठीक है, इसकी जो डिटेल्स होती है, ऐसा नहीं है कि Electoral Bond करोड़ों का इशू होता है तो किसी रजिस्टर में लिख देंगे कि कहीं दीवार पे लिख देंगे और फिर वहाँ से डेटा कलेक्ट कर रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना होगा। ये जो जब Electoral Bond इशू होता है, इस, इसकी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सील्ड कवर में डेजिग्नेटेड ब्रांच में रहती है, किसने खरीदा है, कितने का खरीदा है। जो हमारा फर्स्ट सेट ऑफ इंफॉर्मेशन था जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को प्रोवाइड कराओ, एक सील्ड कवर में रहता है एक डेजिग्नेटेड ब्रांच में, ठीक है। और इस ब्रांच से ये मेन ब्रांच में जाता है मुंबई में। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि जो फर्स्ट सेट ऑफ इंफॉर्मेशन है वो एक ही जगह है। सो, मतलब एसबीआई झूठ बोल रहा है कि सर ये इधर से इकट्ठा करना पड़ेगा, उधर से इकट्ठा करना पड़ेगा, चार महीने का टाइम है, हमें झूठ बोल रहा है, क्योंकि जो पहली इन्फॉर्मेशन है वो तो सिर्फ उसकी मुंबई में मिल जाएगी हमें। और जो दूसरी इन्फॉर्मेशन है रिडीम वाली, कि, कि जो Electoral Bond था वो किसने रिडीम करवाया, ये भी जो इन्फॉर्मेशन है ये भी सील्ड कवर में रहती है और कहाँ पे, मुंबई ब्रांच में। मीन्स जो दोनों इन्फॉर्मेशन है दोनों वो कहाँ पे है, मुंबई में है। तो एक ही जगह पे जब सारी इन्फॉर्मेशन है तो वहां से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को प्रोवाइड करा दो, लेकिन नहीं, क्योंकि चार महीने का टाइम लेना है ताकि इलेक्शन हो जाए इस बार वाले। तो वही इस Editorial में डिस्कस करा है कि जो नेम है परचेजर का, डिटेल एनकैशमेंट, जो भी जो डिटेल मांगी है वो एक ही जब लोकेशन पे है, इतना टाइम क्यों, क्यों इतना टाइम लग रहा है। अब हम सभी को पता है कि जो एसबीआई है वो 50 करोड़ कस्टमर को डील करता है, 50 करोड़ कस्टमर्स को डील करता है एसबीआई। उसके लिए जब एक ही ब्रांच में इंफॉर्मेशन है तो बाईस हज़ार Electoral Bond ही तो है, इनकी इंफॉर्मेशन लेके प्रोवाइड कराना कोई बहुत बड़ा टास्क तो है नहीं, इसका मतलब पागल बना रहा है हमें। और Editorial में लास्ट में बोला है कि और जो हमारा राइट टू इंफॉर्मेशन है ये हमारा फंडामेंटल राइट्स है। तो राइट टू इंफॉर्मेशन के अंदर क्या आता है, आता है कि right to know about the financial contribution, कि कौन किसको पैसा दे रहा है, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट्स है जानना, क्योंकि हम क्या है, हम एक वोटर हैं, हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, तो हमें जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन किसको पैसा दे रहा है, ताकि हमारा जो राइट टू इन्फॉर्मेशन से क्या होगा, राइट टू डिसीजन होगा, राइट टू Voting होगी। सो Editorial में जाते जाते डिस्कस करा है कि जो 94% जो Electoral Bond इशू हुए थे वो एक करोड़ के एक करोड़ डिनोमिनेशन के थे। अब एक करोड़ का जो डिनोमिनेशन है या एक करोड़ के जो रुपए के Electoral Bond इशू होंगे वो मैं या आप तो दे, देंगे नहीं, इतने पैसे थोड़ा ना हम देंगे। तो ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है? कॉर्पोरेट फंडिंग के ऊपर कि भैया 94% जो हुई है वो कॉर्पोरेट फंडिंग हुई है Electoral Bond के अंदर। सो आर्टिकल के एंड में राइटर ने बोला है कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, right to know under article 91 A, वो सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड करा है, सुप्रीम कोर्ट ने उसको मजबूती दी है, पुख्ता करा है उसको। और जो क्रूशियल इन्फॉर्मेशन है वही तो हमारा हथियार है, उसी से तो हम अपने हथियार को यूज़ करेंगे जो हमारा राइट टू वोट है। और वही जाते जाते Editorial के एंड में बोला है कि जो इन्फॉर्मेशन है वही तो हमारा हथियार है, उसी के द्वारा तो हम अपने हथियार को मीन्स वोट को यूज़ कर पाएंगे और एक Democracy को अच्छी Democracy बनाएंगे। सो हम मूव करते हैं नेक्स्ट Editorial की तरफ।